ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, सावन का महीना व्रत और त्योहारों का ही महीना है। इस महीने में बहुत से भक्त सोमवार का व्रत प्रारंभ करते हैं। सावन के सोमवार जो कि बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, कई भक्त इसी महीने से सोलह सोमवार का व्रत प्रारंभ करते हैं और मंगला गौरी के व्रत भी सावन महीने से ही प्रारंभ किए जाते हैं। इसी प्रकार से और भी कई व्रत होते हैं जिनका प्रारंभ हम सावन के महीने में अगर करते हैं तो इसका फल हमें बहुत शीघ्र प्राप्त होता है। भगवान शिव की कृपा से हमारी मनोकामना पूर्ण होती है। इसलिए प्रदोष के व्रत या मासिक शिवरात्रि के व्रत भी अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो इसी महीने से, सावन के महीने से ही आपको शुरू करना चाहिए। और सावन के महीने से ही चातुर्मास का भी प्रारंभ हो जाता है। श्रावण, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक ये चार महीने होते हैं जिन्हें चातुर्मास के नाम से जाना जाता है। और बहुत से भक्त इन चारों महीनों का व्रत धारण करते हैं, मतलब चातुर्मास का व्रत कहा जाता है इसे। तो चातुर्मास व्रत का प्रारंभ भी सावन के महीने से ही होता है। तो शास्त्रों के अनुसार सावन का महीना बहुत ही पावन होता है, बहुत ही पवित्र होता है और इस महीने में हमें व्रत धारण करना चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि सावन मास का अगर आप व्रत करना चाहते हैं, पूरे सावन महीने का व्रत करना चाहते हैं, तो व्रत के नियम क्या होते हैं, किस प्रकार से हमें सावन महीने का व्रत करना चाहिए, व्रत में क्या खाना चाहिए, किन चीज़ों का त्याग करना चाहिए, कब खाना चाहिए, किस नियम का पालन करना चाहिए, शिव पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए और व्रत करते समय किन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो भूल से भी नहीं करनी चाहिए। अगर हम सावन महीने का व्रत करते हैं और इन गलतियों को करते हैं तो व्रत और पूजा पाठ का हमें संपूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है। और अगर सावन मास का व्रत कर रहे हैं और उसी बीच में पीरियड्स आ जाते हैं तो हमें व्रत किस प्रकार से पूरा करना चाहिए, किस प्रकार से इन दिनों में हमें नियम पालन करना चाहिए, तो सावन मास के व्रत से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि ये एकमात्र जरिया है जिससे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो इससे मुझे प्रेरणा मिलती है जिससे मैं आगे और भी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लेकर आती हूँ। तो अगर आपको वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और माता रानी के नाम का जयकारा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि सावन मास के व्रत के नियम क्या होते हैं, किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए।
देखिए, सावन के महीने का अगर आप व्रत करते हैं तो सबसे पहला नियम तो यही होता है कि हमें प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए। सूर्योदय से पहले उठकर और फिर हमें स्नान करना चाहिए। अब शास्त्र कहते हैं कि हमें किसी पवित्र नदी में, जलाशय में या किसी पवित्र सरोवर में स्नान करना चाहिए, लेकिन ऐसा सबके लिए संभव नहीं है। तो ऐसे में अपने घर में भी आप गंगा जल मिश्रित जल से स्नान कर सकते हैं। मतलब जिस जल के पात्र से आप स्नान करने वाले हैं उस जल के पात्र को साफ कर लीजिए। उसके बाद उसी पात्र में आपको थोड़ा सा गंगा जल डालना है। उसके बाद आप जल भरकर इससे स्नान करें तो आपको पवित्र नदी में स्नान करने के बराबर ही पुण्यफल प्राप्त होता है। और स्नान करने के बाद भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। तो आप शिवालय जा सकते हैं। शिव मंदिर अगर आपके घर के आसपास है तो प्रतिदिन भगवान शिव के दर्शन कीजिए, उनकी पूजा कीजिए, अभिषेक कीजिए। लेकिन अगर आपके घर के आसपास मंदिर नहीं है या मंदिर बहुत दूर है, प्रतिदिन जाना संभव न हो, तो ऐसे में अपने घर में भी आप भगवान भोलेनाथ की पूजा कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ की अगर आपके पास मूर्ति है तो मूर्ति की पूजा कर सकते हैं, फोटो है तो फोटो की पूजा कर सकते हैं। और अगर आपके घर में शिवलिंग है तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है, घर में भी आप उनका जलाभिषेक कर सकते हैं और घर में भी भगवान शिव की विधिवत पूजा आराधना आप कर सकते हैं। क्योंकि भगवान भोलेनाथ की पूजा में जलाभिषेक का ही विशेष महत्व होता है, इसलिए प्रयास करना चाहिए कि प्रतिदिन शिवालय जाकर भगवान शिव का अभिषेक कर सकें। अभिषेक के लिए आप पंचामृत का प्रयोग कर सकते हैं, कच्चे दूध का प्रयोग कर सकते हैं, या अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है जिसके निमित्त आप सावन मास का व्रत कर रहे हैं तो अपनी मनोकामना के अनुसार भी द्रव्य लेकर भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। जैसे कि आप गन्ने के रस से भी भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं, अनार के रस से भी आप भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं, केसर मिश्रित दूध से भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। बहुत से द्रव्य हैं जिनके द्वारा भगवान शिव का अभिषेक करके और मनोकामना को पूर्ण किया जाता है। तो इसके लिए वीडियो आपको अलग से चैनल पर मैं बनाकर दूंगी, आप जुड़े रहिए चैनल से, आपको सभी प्रकार की सावन से जुड़ी हुई जानकारी प्राप्त हो जाएंगी। लेकिन अगर आप सावन मास का व्रत करते हैं तो इतना नियम तो ज़रूर पालन कीजिए कि आप प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक कर पाएँ। और इसके साथ ही आप भगवान शिव की पूजा में भांग, धतूरा, बिल्वपत्र, ये सभी वस्तुएं जो भगवान भोलेनाथ को प्रिय हैं, इनमें से जो भी सामग्री आपके पास उपलब्ध है भगवान शिव की विधिवत पूजा आराधना कीजिए। ओम नमः शिवाय इस मंत्र का आप पूरे महीने अधिक से अधिक संख्या में जप कीजिए। प्रतिदिन कम से कम 108 बार हमें माला से जप करना चाहिए, अगर संभव हो तो रुद्राक्ष की माला लेकर, और इस माला से 108 बार ज़रूर हमें ओम नमः शिवाय या नमः शिवाय का जप करना चाहिए। और आप अधिक से अधिक जप कर सकते हैं, जितना भी मंत्र जप करेंगे उतना ही अच्छा फल प्राप्त होगा। और जो भक्त माला से जप नहीं करते हैं वो बिना माला के भी यथासंभव अपनी इच्छा के अनुसार जप कर सकते हैं। शिवालय में जाते हैं तो शिवालय में भी जप कर सकते हैं, अपने घर के मंदिर में बैठकर जप कर सकते हैं, या फिर चलते फिरते उठते बैठते कैसे भी किसी भी प्रकार से नाम जप जितना अधिक होता है उतना ही श्रेष्ठ फल प्राप्त होता है। देखिए, शिव जी का व्रत सावन महीने का हम इसीलिए कर रहे हैं कि भगवान भोलेनाथ की कृपा हमें प्राप्त हो।
तो नियम पालन अगर आप कर पाते हैं, व्रत रख पाते हैं सावन मास का, तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है। लेकिन बिना व्रत किए भी इस महीने में जितना अधिक हम भगवान शिव के नाम का, मंत्र का स्मरण करेंगे, पाठ करेंगे, उतना श्रेष्ठ फल हमें प्राप्त होगा। तो आप इस महीने में हो सके तो महामृत्युंजय मंत्र का जप कीजिए। शिव सहस्त्र नाम का आप प्रतिदिन का नियम ले सकते हैं कि सुबह जब आप पूजा करेंगे तो शिव सहस्त्र नाम का कम से कम एक पाठ जरूर करेंगे, या फिर आप शिव तांडव स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। मतलब किसी भी मंत्र का या किसी भी स्तोत्र का आप एक नियम ज़रूर ले लीजिए कि इस मंत्र का आप जप इतनी संख्या में करेंगे या कोई स्तोत्र पाठ आप प्रतिदिन नियम से करेंगे पूरे महीने। इस प्रकार से नियम के साथ जब हम पूजा करते हैं तो उस पूजा का हमें बहुत श्रेष्ठ फल प्राप्त होता है। और सावन महीने का व्रत तो नियम का ही व्रत होता है। तो व्रत में पूजा पाठ अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार आप कर सकते हैं। और अब जानते हैं कि इस व्रत में हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। देखिए, सावन महीने का जो व्रत शास्त्रों में बताया गया है, पूरे महीने फलाहार पर रहने का व्रत बताया गया है। मतलब पूरे सावन मास में फल का सेवन करना चाहिए, जल का सेवन करना चाहिए, अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए अगर हम सावन मास का व्रत रखना चाहते हैं तो। लेकिन पूरे महीने फलाहार पर रहना किसी के लिए भी संभव नहीं है। आज के समय में हर व्यक्ति किसी न किसी बीमारी से परेशान है, लेकिन भगवान की कृपा तो हर कोई पाना चाहता है, इसलिए व्रत रखने की मन में इच्छा रहती है। तो अपनी क्षमता के अनुसार हमें व्रत जरूर करना चाहिए। तो सावन मास का अगर आप व्रत करना चाहते हैं तो दिन में आप फलाहार ले लीजिए, फलों का सेवन आप कर सकते हैं, जूस ले सकते हैं, चाय ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों के द्वारा आप दिन भर व्रत रहिए। शाम के समय आप चाहें तो फलाहारी भोजन कर सकते हैं, जैसे कि कुट्टू, सिंघाड़े का आटा, सेंधा नमक, इन चीज़ों का प्रयोग करके और शाम के समय भोजन कर सकते हैं। या फिर अगर आप फलाहारी भोजन पर नहीं रह पाते हैं तो आप बिल्कुल सामान्य नमक और सात्विक भोजन अन्न का सेवन कर सकते हैं। मतलब एक समय फलाहार और एक समय अन्न का आहार, मतलब भोजन करके आप सावन मास का व्रत कर सकते हैं। तो अगर आप एक समय भोजन करते हैं, अन्न का आहार करते हैं, तो इसके लिए आपको सेंधा नमक की आवश्यकता नहीं है। आप बिल्कुल सामान्य नमक ले सकते हैं और सात्विक भोजन करना चाहिए। पूरी तरह से तामसिक चीज़ों का त्याग करके और उसके बाद हमें इस व्रत के नियम का पालन करना चाहिए। तामसिक चीज़ें क्या होती हैं? देखिए, सावन मास का व्रत करने वाले व्यक्ति को लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा का त्याग करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप शाम के समय भोजन ग्रहण करते हैं तो उसमें बैंगन, मूली, मसूर की दाल, इन चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए और हरी पत्तेदार सब्जियां, पालक इत्यादि का त्याग भी कर देना चाहिए। इन चीज़ों का भी सेवन सावन मास में वर्जित माना गया है। तो ये ज़रूरी चीज़ें हैं जिनका हमें त्याग करना चाहिए। लेकिन इसके अलावा भी बहुत से भक्त होते हैं जो अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी प्रिय वस्तु का त्याग करते हैं। कोई अपनी बहुत मनपसंद खाने की चीज़ होती है उसका त्याग कर दिया जाता है, या फिर कई भक्त चप्पल नहीं पहनते हैं पूरे सावन मास में, चप्पल का त्याग कर देते हैं। तो ये पूरी तरह से भक्तों की श्रद्धा पर निर्भर करता है। और कई भक्त इस महीने में दूध का सेवन नहीं करते हैं वैसे, पर यह कोई आवश्यक नियम नहीं है। ये पूरी तरह से भक्तों की अपनी इच्छा पर निर्भर करता है कि वो किस चीज़ का त्याग करना चाहते हैं।
आपकी अगर इच्छा है आप दूध का त्याग कर सकते हैं, अगर आप नहीं दूध का त्याग करना चाहते हैं आप बिल्कुल इस महीने में दूध ले सकते हैं, लेकिन दूध को अच्छी तरह से उबाल लेना चाहिए। आप चाहें तो उसमें कोई फ्लेवर मिला सकते हैं, जैसे कि आप इलायची डाल सकते हैं, अदरक डाल सकते हैं, या सिर्फ उबाल कर आप बिना कुछ मिलाए भी दूध पी सकते हैं। व्रत में दूध का सेवन किया जा सकता है, लेकिन ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। बहुत से भक्त इन चीज़ों का त्याग भी करते हैं। और अब प्रश्न आता है कि हमें किस समय खाना चाहिए। देखिए, शाम को खाना चाहिए। शाम को आप सूर्यास्त से पहले खा सकते हैं, मतलब सूर्य अस्त होने से पहले आप भोजन कर लीजिए और सूर्यास्त के बाद आप फल इत्यादि ले सकते हैं। और भोजन में आप चावल या रोटी कोई भी वस्तु खा सकते हैं, लेकिन शुद्ध होना चाहिए, बिल्कुल शुद्धता से बना हुआ होना चाहिए। किसी भी प्रकार से इस भोजन में लहसुन का और प्याज का प्रयोग नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिए। और अब बात करते हैं कि सावन मास का व्रत करते समय हमें किन नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। देखिए, पूरे सावन के महीने में ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। किसी की भी निंदा नहीं करनी चाहिए, क्रोध बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, चोरी नहीं करनी चाहिए, किसी को भी अपशब्द नहीं कहना चाहिए। और आप सावन मास का व्रत कर रहे हैं, इस बात की चर्चा हर समय हर किसी से नहीं करनी चाहिए। इससे क्या होता है, इस प्रकार के कार्य अगर हम करते हैं और उसके बाद हम व्रत करते हैं तो हमारे व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त नहीं होता है। देखिए, जब भी आप कोई व्रत पूजा पाठ करते हैं तो आपको उस व्रत, उस पूजा पाठ के बारे में अगर ज़रूरी ना हो तो किसी से भी चर्चा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है, व्रत का प्रभाव कम हो जाता है, आपके पूजा पाठ का, आपके मंत्र जप का प्रभाव कम हो जाता है। तो प्रयास करना चाहिए व्रत जब हम कर रहे हैं तो इस बारे में बहुत ज़्यादा बातें ना करें। और अब बात करते हैं कि अगर पीरियड्स का समय होता है तो उस समय में महिलाएं किस प्रकार से इस व्रत के नियम का पालन करें। देखिए, पीरियड्स के समय में आप पूजा नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको नियम सभी पालन करने होंगे। जैसे कि आप जिस प्रकार से प्रतिदिन सुबह जल्दी उठते हैं, स्नान करते हैं, उसी प्रकार से आपको सुबह जल्दी उठकर स्नान करना है। और हाँ, स्नान के जल में आप गंगा जल का प्रयोग नहीं करेंगे। जितने दिन तक आप पीरियड्स में हैं उतने दिन तक आप गंगा जल मिश्रित जल से स्नान नहीं करेंगे, सादा जल से आप स्नान करेंगे। और भगवान शिव की पूजा आप मानसिक रूप से कर सकते हैं, मन ही मन उनके मंत्रों का जप कर सकते हैं, मानसिक रूप से आप उनका ध्यान कर सकते हैं। उच्चारण करके बोलकर हमें मंत्रों का जप नहीं करना चाहिए। और पीरियड्स में भी आपके भोजन करने के नियम बिल्कुल वैसे ही होंगे जैसे कि आप नियम पालन करते आ रहे हैं कि आप एक समय फलाहार करेंगे, दूसरे समय आप भोजन कर रहे हैं या फिर फलाहारी भोजन कर रहे हैं, जो भी आपने नियम लिया है बिल्कुल उसी प्रकार से आप इन दिनों में भी सभी नियमों का पालन करेंगे। सिर्फ आप पूजा नहीं कर सकते हैं, कार्मिक पूजा नहीं कर सकते हैं, जैसे अपने हाथों से स्पर्श करके कोई वस्तु हम भगवान शिव को अर्पित नहीं कर सकते हैं, जलाभिषेक नहीं कर सकते हैं, बस इस बात का ध्यान रखना है। बाकी मानसिक रूप से आप भगवान शिव की अधिक से अधिक आराधना कर सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं, मंत्र जप भी मानसिक रूप से आप कर सकते हैं। और अब बहुत से भक्तों का प्रश्न होगा कि हमें कितने दिन तक पूजा नहीं करनी चाहिए।
तो देखिए, इस बारे में सबके अलग अलग विचार हैं। बहुत से लोग पाँच दिन तक पूजा नहीं कर सकते हैं, बहुत से लोग सातवें दिन पूजा करते हैं, तो सबके नियम अलग अलग हैं। वैसे शास्त्रों के अनुसार हमें पाँचवें दिन पूजा करनी चाहिए, कोई इसमें संशय नहीं है, लेकिन पाँचवें दिन अगर हम शुद्ध अवस्था में हैं तभी पूजा कर सकते हैं। तो अगर आप पाँचवें दिन शुद्ध अवस्था में हो जाते हैं, साफ हो जाते हैं, तो आप बिल्कुल भगवान शिव की पूजा आराधना कर सकते हैं, नहीं तो आप सातवें दिन से पूजा करें, ज़्यादा श्रेष्ठ होगा। दोस्तों, सावन का महीना बहुत ही पवित्र, बहुत ही पावन महीना होता है। अगर आप पूरे महीने सावन मास में व्रत करते हैं तो शास्त्रों के अनुसार मन की समस्त कामनाएं भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण हो जाती है। तो ये बहुत ही श्रेष्ठ समय है, अगर आप व्रत करते हैं बहुत ही श्रेष्ठ होगा। लेकिन जो लोग व्रत नहीं कर पाते हैं किसी भी कारणवश, वो भक्त भी इस पूरे महीने में अगर नियमों का पालन करें, सात्विकता का ध्यान रखें, किसी भी प्रकार से तामसिक चीज़ों का प्रयोग न करें, लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, इन चीज़ों का त्याग करके अगर आप शिव की भक्ति करते हैं और नियम के अनुसार भगवान शिव की आराधना करते हैं, भगवान शिव का जलाभिषेक करते हैं, किसी भी मंत्र या स्तोत्र का नियम लेकर पूरे महीने पाठ करते हैं, तो निश्चित ही आपके बिना व्रत किए भी आपकी मनोकामना भगवान शिव की कृपा से पूर्ण होती है। तो ये बहुत ही श्रेष्ठ महीना है, जिस भी प्रकार से संभव हो भगवान शिव की पूजा आराधना ज़रूर करना चाहिए, सभी भक्तों को करना चाहिए। तो आशा करती हूँ कि आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।